गुड मॉर्निंग, आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल टू एवरीवन। कल हमने एक इम्पोर्टेंट टॉपिक को टच कर रहे हैं हम आ, क्लास नाइन्थ में पोएम्स को हम जो अभी कवर कर रहे हैं यू यू टू के जो टॉपिक्स हैं इंग्लिश में क्लास नाइन्थ में कवर कर रहे हैं। मैं आपको अपनी तरफ से खुशामदीद करता हूँ D S E J home classes में। और आज जो है हम कल मैंने एक क्वेश्चन पूछा था उसमें personification के बारे में, Poetic device के बारे में, तो बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन रहा। तो आज हम थोड़ा Poetic devices, तीन Poetic devices इंपॉर्टेंट डिस्कस करेंगे। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो फिगरेटिव लैंग्वेज। फिगरेटिव लैंग्वेज अब किसको बोलते हैं? जो पोएम्स में मैक्सिमम फिगरेटिव लैंग्वेज को यूज किया जाता है। फिगरेटिव लैंग्वेज क्या होती है, सबसे पहली चीज़ ये समझने वाली ज़रूरी है, ठीक है। तो फिगरेटिव लैंग्वेज क्या होती है कि यानी अगर हम कह कुछ रहे होते हैं लेकिन उसका मीनिंग कुछ और होता है। जैसे हम हिंदी में बोलें तो अंगूठा दिखाना, तो अंगूठा दिखाने का मतलब ये नहीं है कि हमने we have to show the thumb, but it means we are not going to give you some anything, यानी that means इनकार कर देना, ठीक है। आ, जैसे एक और ईडियम यूज होता है, आ, अंधेरे घर का उजाला, एक तीर से दो शिकार। तो सचमुच में एक तीर मार के दो शिकार नहीं होते, लेकिन जब एक काम करने से दो फायदे हो जाते हैं तो उसको बोलते हैं एक तीर से दो शिकार। तो ऐसे जो डिवाइसेस हैं हमारी पोएम्स में बहुत ज़्यादा यूज होते हैं। तो जैसे कल वाली पोएम्स में personification का बहुत ज़्यादा यूज हुआ है। जैसे बोला पहली लाइन अगर देखें आप, fair pledges of fruitful tree, तो एक ट्री जो है कभी वादा नहीं कर सकता ना, तो लेकिन फिर भी हम बोलते हैं कि fair pledges of fruitful tree, हम बोलते हैं ट्रीज आर रनिंग, हम बोलते हैं कंप्यूटर्स आर वर्किंग। तो ये जब हम चीज़ें बोलते हैं तो इसको क्या बोलते हैं, फिगरेटिव लैंग्वेज। या अगर हम बाहर निकलें तो हम बोलेंगे कि आसमान नीचे गिर रहा है, तो आसमान कभी नीचे गिरेगा क्या? या तो धूप पड़ रही है, ठीक है, बारिश पड़ रही है, तो तब बोल रहे हैं ऐसा लग रहा है कि आसमान ही नीचे गिर रहा है, ठीक है। तो आज हम तीन इंपॉर्टेंट फिगरेटिव लैंग्वेज में कौन कौन सा करेंगे, personification, Simili और मेटाफर। तो चलिए एक एक करके हम इनको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम किसको डिस्कस करेंगे, personification को। अब ये personification किसको बोलते हैं? When we give human character characteristics to some non-human things, यानी personification is giving an object, event or abstract ideas human characteristics. जब हम इनको यानी नॉन ह्यूमन चीज को जब हम ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक देते हैं, ह्यूमन कैरेक्टर देते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, personification. अगर आप देखें ये एग्जाम्पल यहाँ पर है, the stars winked at me. आप मुझे बताइए ना, तारे मुझे देख रहे हैं, तो तारे मुझे देख सकते हैं क्या? What does it mean, इसका मतलब क्या है, ठीक है। And what is being personified, किस चीज को यहां पर पर्सोनिफाई किया गया है। अब तो आप तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि आ, स्टार जो है मुझे कुछ इशारा कर रहे हैं, तो वो क्या ये पॉसिबल है कि स्टार जो नॉन लिविंग थिंग है वो इशारा करे या वो हमसे बात करे या हमको देखे? नो, तो टोटली इम्पॉसिबल है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, नॉन ह्यूमन चीज को ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स दिया, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर हम नॉन लिविंग चीज़ नहीं लिखते हैं कि नॉन लिविंग चीज़ को देना, क्योंकि अगर हम देखें तो कभी हम बोलते हैं ट्रीज आर रनिंग, तो ट्रीज जो है लिविंग है, लेकिन वो दौड़ रहे हैं, तो दौड़ना जो है ह्यूमन का काम है। तो वहां पर हमने क्या किया, नॉन, नॉन ह्यूमन चीज़ को ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स दिया। तो कुछ और एग्जांपल्स हैं, the car dance across the icy road, car dance कर रही है, तो ऐसा पॉसिबल है क्या कि कार नाचेगी? तो कार डांस मतलब क्या है कि वो स्लिप कर रही है, आईसी रोड है तो वो इधर इधर उधर स्किड कर रही है। The angry clouds, गुस्से में है बादल, बादल को गुस्सा आता है कभी क्या, उसका मतलब क्या है, जब वो बड़े गरजते हैं तो उसी को हम बोलते हैं angry clouds. March across the sky, उधर इधर चल रहे हैं, मार्च मतलब चल रहे हैं, ठीक है। तो चलना भी, चलने का काम किसका है, ह्यूमन का है। The stars in the clear stars sky winked at me, जो मैंने पहले एग्जांपल में बोला, the tulip nodded their heads in the breeze. अब ये ट्यूलिप एक फ्लावर है, ये अपने सर को हिला रहा है, तो ट्यूलिप क्या अपने सर को हिला सकता है? वो नॉन ह्यूमन है, नहीं हिला सकता। तो जब हमने ऐसा बोला तो वो हमने यहाँ पर कौन सी फिगरेटिव लैंग्वेज का यूज किया, कौन से Poetic device का यूज किया, वो है personification. तो पहला हमारा Poetic device आज कौन सा था, personification. तो ये हमने कुछ एग्जांपल्स personification की देखी। अभी जो हमारा नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट और Poetic device है वो है Metaphor. क्या बोलेंगे हम इसको, Metaphor. Metaphor में क्या होता है, हम दो चीजों को आपस में मिलाते हैं, दो चीजों को आपस में मिलाते हैं, ठीक है। जैसे हमने यहां पर comparing two things, saying one thing is the other, कि हम जैसे बोलेंगे रेट is line, चूहा जो है क्या है, शेर है, ठीक है। जैसे यहां पर अगर आप एग्जांपल देखें, the apple is green sun, the apple is a little green sun, तो एप्पल को क्या बोला, छोटा सब्ज सूरज। Bright and round apples are nature's candy, apples are nature's candy. Apple जो है टॉफी है, टॉफी है, यानी एप्पल को नेचर की, कुदरत की बनाई हुई है हमारे लिए, कैंडी बताया गया, टॉफी बताया गया, तो ठीक है। तो एप्पल को क्या किया गया कंपेयर यहाँ पर कैंडी के साथ। तो जब हम डायरेक्ट कंपैरिजन करते हैं दो चीज़ों का, लेकिन एक चीज़ आपने ख्याल रखनी है, यहाँ पर हम एज या लाइक नहीं लगाते हैं। यानी अगर हम बोलें apples are as sweet as candy, तो यहाँ पर ये Metaphor फिर नहीं रहता है, ये कुछ और बनता है, कोई और Poetic device बनता है, वो क्या बनता है वो आगे हम देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर एक कुछ और एग्जांपल्स दी गई है Metaphor के। The sun was gleaming pearl, तो सन के, सन को किसके साथ कंपेयर किया गया? ग्लीमिंग पेरल के साथ, मोती के साथ। My baby brother is cute little teddy bear. तो ब्रदर, my baby brother को किसके साथ? टेडी बियर के साथ कंपेयर किया है। My sister's memory is a camera. My sister's memory is a camera that remembers everything we see. The car seat is fluffy cloud. The car seat is fluffy cloud. Custard is happiness in bowl. Poetic device है वो है Simili. तो इसको आप नहीं तो आप स्माइल पढ़ेंगे। जब मैंने आ, हम पहले पहले आ, आता है सामने तो ऐसा लगता है ये स्माइल है, लेकिन ये स्माइल नहीं, ये Simili है। ओए वो क्यों? Of two or more things using the words like or as. The metaphor और Simili में बहुत कम फर्क है। वहाँ पर भी हम कंपेयर कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पर हम लाइक और एज का इस्तेमाल नहीं करते। यहाँ पर दो चीज़ों का हम कंपेयर करते हैं, लेकिन किसका यूज़ करते हैं? एज का यूज़ या लाइक का। जैसे स्वीट, ये बहुत मीठा है, as pie, as pie. Colourful like crayons, colourful like crayons. तो यहाँ पर हमने लाइक का यूज़ किया, यहाँ पर हमने एज का यूज़ किया। तो इसको ये जो है हमारे पास Poetic device कौन सा बना? Simili. कुछ और एग्जाम्पल्स हम देखते हैं इसकी। Busy as a bee, busy as a bee, busy as a bee. तो बिजी कितना बिजी है? जितने की शहद की मक्खी। तो केस के साथ, मगर इनको कंपेयर करने के लिए हमने एज लगाया। Sparkle, sparkle like diamonds, hungry as a bear, flat as a pancake, hard as a rock. ठीक है, तो यहाँ पर as, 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 like, as का यूज करके इन दो चीज़ों को हमने मिलाया है। तो यहाँ पर ये जो है Simili के एग्जाम्पल हमारे पास बनती है। ठीक है, तो कुछ सिमलीज और मेटाफर्स को अलग-अलग करके यहाँ पर एग्जाम्पल्स दी गई हैं। यहाँ पर अगर आप देखते हैं, her heart is like a gold, तो किसकी, उसके दिल कैसा है? सोना। लेकिन हमने उसको मिलाने के लिए क्या किया? लाइक का इस्तेमाल किया। यहाँ पर क्या बोला हमने? हर हार्ट is gold, उसका दिल सोना है। यहाँ पर हमने क्या बोला? उसका दिल सोने की तरह है। ठीक है, the world is like a stage, दुनिया जो है स्टेज की तरह है। The world is stage, यहाँ पर कोई शक ही नहीं है। ये स्टेज, यहाँ पर हम बोलते हैं स्टेज की तरह है, यहाँ पर तो हम डायरेक्ट बोलते हैं वो दुनिया तो स्टेज है, यानी एक, अ, क्या बोलते हैं वो डिक्लेरेटिव सेंटेंस। ठीक है, यानी बोल डिक्लेयर कर देते हैं कि दुनिया जो है स्टेज है। ठीक है, he eats like a pig, वो पिग की तरह खाता है, he is a pig.
He is a pig. You are like a rock, you are a rock. Your eyes are like sunshine, you are sunshine, you are my sunshine. Poor as dirt, sea of sand, sea of sand. तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो Simili और Metaphor को कम, आप डिफ्रेंशिएट आसानी से कर सकते। तो डियर स्टूडेंट्स, आज हमने तीन इंपॉर्टेंट Poetic device को डिस्कस किया। पहला personification, दूसरा Metaphor, तीसरा Simili। तो thank you. और आज का होम असाइनमेंट ये कसरोड़ नहीं है, लेकिन तीन Poetic device आप लिखेंगे और उनकी कुछ एग्जाम्पल्स भी लिखेंगे। So thank you students for today.